आज नुमाईश में ट्राफिक स्टॉल जो हर बार लगाए जाता है इसको इनागरेट करने के लिए मैं आया था हूँ बहुती शांदार तरीके से हमारे ट्राफिक आफिसर्स एडिशनल जाइंट सीपी रंगनाथ डी सीपी प्राकाश और करुनागरून के आफिसर्स के साथ इसको बनाए है यह हर बार किया जाता है नुमाईश के दौरान यहां पर जो भी आते हैं बच्चों के साथ यहां ट्र ट्राफिक रूल्स के बारे में उनका वेर्नेस किया जाता है रेड लाइट ग्रीन लाइट औरेंज उसका मतलब क्या है स्टॉप कैसे करके जाना है और दूसरे जो स्पीड के वह हैं उनको दिखाया जाता है क्या क्या कैसे हैट्रबाट ट्राफिक पुलिस कैसे काम करता है क्या-क्या electronic equipment यूज़ करता है अपने enforcement में चालांज कैसे डालते हैं ये सब उनको तिखाया जाता है ये awareness का है ये बार देखा गया है कि इसके बाजू एक sheetings भरोसा का भी एक stall है उसमें cybercrime के equipment है कैसा cybercrime किया जाता है उसके बारे में बहुत अच्छी बात है इसके बारे में आजकल पब्लिक में काफी नाराजगी है और क्यूंकि cybercrime के case बहुत ज्यादा रिपोर्ट हो रहे हैं cheating loan frauds investment frauds marriage frauds ऐसे बहुत चीज सुनाई दे रहे हैं तो ये भी बहुत अच्छा हमारे crime CCS officers ने किया है स्रीनिवास के supervision में तो आज बहुत खुशी की बात है कि नुमाइश जो जैनुरी में शुरू होना था वो आज शुरू होकर 15 दिन चल रहा है इसको हम उसका बहुत ही encouragement हम दिये थे कि इसको चलाना चाहिए क्यूंकि आपको पता है कि कोविट के वज़े से काफी लोगों को दिक्कत हुई थी उनका जो जीने का आधार था वो खतम हो गया था गरीबी बढ़ गई थी बढ़ गई है देश में भी और जो employment का जो था रोजगार था उसका भी हमने देखा कि बहुत नुकसान हुआ है लोगों को तो जो भी economic activity हम दे सकते हैं एंकरेज कर सकते हैं पोलिस के तरफ से हम करना चाहते हैं और नुमाइश एक जो हैदराबाद का बहुत ही पुराना इवेंट है उसको हम दोराना चाहते हैं उसको एंकरेज करना चाहते तो इसका permission हमने दिया था फिर से थर्ड वे आने के कारण वो उसको फिर से पोस्पोन कर दिया गया पर फिर से जब थो साफ थे कई पर्मिशन देना इसको कैसे भी करना है कि इसके प्रेज़रंस मिनिस्टेस साँ उन्हों नेaway इसके बारे में काफी अलोचनक की और उनको उन्हों नों मितको legitim करना है तो हमने आगे चल कर इसको परभी ऑफिक प्येसर्द ह्यारण में चला दी शांड欸 पहली बार है पर हम चाते हैं कि इसके द्वारा लाखों जो इस पर गरीब लोग है जो इस पर जो सेल्स करते हैं जो स्टॉल्स चलाते हैं उस पर निरबर है इस पर अधारित है उन सब को मदद होगी इससे और हम एक्जबिशन सोसाइटी वालों को भी बहुत हम दाग देते ह हैं कि उन्होंने ऐसा काम किया है जिसके वज़े से हमारा एकॉनमी भी रिवाइब हो और गरीब लोगों की साहता हो यहां पर हजारों लोग आ रहे हैं रोज इसका हम बंदोबस का पूरा इंतजाम किये हैं और यह चलता रहेगा यह मैना और अगले मैने सब्सक्राइब करेंगे और जो भी हो सकता है हम करेंगे जरूर इसका एक्सेंशन चाहते हैं तो हम उसका पॉजिटिवली हम देखेंगे